इस अपर्चुनिटी को मिशना करें देखिए किस तरह से चारों तरफ गाडियां ही गाडियां अधर विव पॉइंट के सभी दर्शकों का मैं बहुत आभारी हूं जिस प्रकार से इस चैनल को आप लोग सपोर्ट कर रहा हूं दोनों लोग मिल दूल करके रियल स्टेट में जो भी कुछ सुधार हम लोग ला सकते हैं उसका हम प्रयास कर रहे हैं और उस प्रयास में आपक अधर यहां पर आपको रेंटल इंकम आती हैं जहां आपको मंतली इंकम के सोर्सेज बनते हैं एरपोर्ट रोड आज मोहाली का सबसे होट डेस्टिनेशन बन गया है जैसे कि दिली में करॉट प्लेस है मॉंबई में नरिमन पॉइंट है जितने भी अच्छे कॉमर्शियल सेंटर्स हैं हम अभी थोड़े दिन पहले तुर्की गए थे यहां की एक कंपनी है अरोडा लैंड कॉप वह एसोसियेट्स में जो अच्छा परफॉर्म करते हैं उनको तुर्की लेके गए वहां पर भी एक इस्तक्बाल स्ट्रीट करके मार्केट थी जो कॉमर्शिल की बह इस अबर्ण करते हैं इन दोनों चीजों का समीकरण देखते हुए जो एक दस एकड़ की साइट पर डवलप हो रहा है आज इस साइट को इंडिवस करेंगे हमारी सहभागी संगीता जी और मैं आपको इंडिवस करता हूं संगीता जी से आप में हमारे दर्शकों को आपके जो भी कोश्चेनेर से वह पूछिए और पूछ करके मैं इंडिवस करूंगा वंद्रा जी को जो इस कंपनी को रिप्रेजेंट करती हैं वंद्रा जी यहां सबसे पुराने स्टाफ हैं और यह आज आज आपको प्रपर वे से बताएंगे कि एंडिवस क्योंकि आप तो आज आज हमें क्वेसिन है हमारा कि जैसे कि MCC2 की सफलता काफी अच्छी गई है तो उसके बाद में MCC3 का क्या विउ है हमाय दर्शक यह जानना चाहते हैं क्योंकि इसमें काफी कन्फीजन हो रहा है महाली सिटी सेंटर का जैसे कि आप जानते है कि फॉस्स प्रोजिक्ट जो है वह हमारा डिलिवर्ड है महाली सिटी सेंटर वन सेक्सेफुली डिलिवर्ड प्रोजेक्टर है उसके बाद हमने महाली सिटी सेंटर 2 प्रेजंट किया और महाली सिटी सेंटर 2 वह भी विदिन 2-3 मंस में इसका पोजेशन दे रहे हैं और बेस पाट किया कि सभी यह 10 एकड की साइट है, 10 एकड की साइट है, इसका maximum frontage है हमारे पास, जो की more than 1000 feet के आसपर से में, best part इसका यह है कि यह जो site ही four-sided open है, जैसा कि आप देख सकते हैं, front पर 200 feet highway आ गया, एक side जो है आपकी right side इसका ही पर, आपकी right side पर 500 feet का sector dividing road है, जो की आपस में connect करता है, फिर इस side आपके left side में 100 feet का road है, जो की residential को connect करता है, और इस side के पीछे 60 feet का road है, जो की residential को connect करता है मैं, तो यह four-sided open है, second thing है, जैसे में MCC2 में किया है, हमारे पास जो show rooms है, वो 18-90 के हैं, तो यहां पर हमने size सोड़ा और अच्छा कर दिया, 18-85 का है, प्लस basement कर दिया, और यह जो हम प्रंट पर show rooms बना रहे हैं, सारे highway facing show rooms है, ग्राउंड के साथ 7-story है, और इस पूरी जो building है, इसमें 4 floors है, जो की double height दे रहे है, आज चल double height का बहुत जादा trend है, बड़े-बड़े brands double height को प्रेपर करते हैं, तो उसकी वज़े से आपने ground fast, top के जो दो है, वो 6th और 7th वो सारी double height दे है, बल्कुल unique चीज है, माफिट के according आप यह कह सकते है, ग्राउंड के साथ basement connected, अगर storage वगरा future में जाई हो किसी brand को तो वो भी provide कर रहे है, वो internal stairs है, internal stairs है, जो basement की है, वैसे बाहर से lift and staircase से provide किया गया है, तो वो connect करती है basement को, हाँ जी माफिट करती है, हमारी जो पूरे 10 एकड के project के नीचे 10 एकड की parking है, जो कि double basement car parking है, जिसमें B1, B2 है, वहीं से आपके lift and staircase स्टार्ट हो जाता है माफिट है, हमारा दूसरा question यह है कि जैसे कि MCC 2 में दो ही segment है, shops and showrooms, 3 में काफी concept है, जो कि हमें confusion create करता है, तो उसमें क्या आप बताएंगे, मैम, as such कोई confusion वाली बात नहीं है, यहाँ पर जो segment है, यहाँ पर भी 2, लेकिन sizes आप कह सकते हैं, बेरी कर रहे हैं, sizes में हमें कुछ चीजें निकाली है, जैसे front पर अगर आप बात करें, तो front में से 2 sizes आते हैं, 18 x 75 या फिर कुछ फ्लोज यहाँ पर 27 x 75 की आगी है, यह front के showrooms है, फिर अगर हम side की बात करें, ऐसे side पर तो दोनो side 15 x 63 के showrooms बना रहे हैं, वो only 3 स्टोरी हैं हमारे, फिर उसके बाद अगर उनके साथ connected 3 rows हैं, तो वो 12 x 45 की बे shops बना रहे हैं, वो भी 3 स्टोरी है, ground first and second floor है, और उसके साथ में जो है, वो कुछ 5 और 6 rows हमारी shops की है, जो कि single story shop है, 923 और 936 की, तो यह ही sizes है, और best part क्या है, यह sizes इसलिए दे हैं, क्योंकि इतनी बड़ी site है, अगर किसी ने below 1 CR की investment करनी है, तो वो भी हमारे पास होना चाह बिलो 1 CR का भी आप यहां पर product देख सकते हैं, अगर एक दो unit है, जो मेरे पास below, आप कहा सकते है, 60 lakh के भी है, लेकिन अगर हम ऐसे segment की बात करें, तो 85 lakh onwards आप यहां पर investment देख सकते हैं, वो आज की date का है, वो आज की date का है, जैसे अभी यह जो projects होते हैं, कि हर एक stage पर price appreciate हो यह product जो है, यह product गमाडा approved है, रेरा approved है, अगर आप किसी से bank से funding चाते हैं, तो bank से funding भी मल जाती है, आज की जो construction stage है, इस पर एक दूबार price revise भी हो चुका है, लेकिन जबते की position पर आएगा, after position, इसके prices और appreciate होंगे मैम, एक चीज़ और है, कि आपके यहां की USP क्या है, मैम USP यह है कि हमारी एक तो मोहाली city center आज की date में जो है, वो biggest commercial hub है, जो कि airport road के उपर है, second thing यह है कि हमारे सारे show rooms जो है, वो main highway facing है, उसके बाद यह है कि हमारी जो site है, very near to international airport है, very near to IT city मोहाली है, very near to आप यह कह सकते हैं कि जो industrial area है, उसके आसपास है, तो काफी सारी USPs है, और अगर आप देखें, तो यह हमारा city का entry point भी है, इसकी जो visibility है बहुत अच्छी है, हमारे projects की, और सारे ही जो हमारे projects हैं, वो हमने गमाड़ा से E option के जरिये लिए हुआ है, यह तो मैं location की हो गई कुछ चीज़ें, लेकिन अगर हम सिर्फ project की बात करें, तो project में हमारे सारे show rooms even shops भी, यह with lift facility आ जाते हैं, इतने बड़े जैसे commercial habits, हमने power backup का भी option दिया हुआ है, power backup भी होगा, इसमें lift भी होगी, maximum car space, parking space भी दे रहे हैं, और हर एक जो show room है, या mini show rooms है, उनकी visibility भी proper है, तो यह USP's MM हमारी, ठीक है, प्लस यह कि अगर आप shop की बात करें, तो shop भी double height है, ज जो base shops के floor है, वो भी double height है, अभी तक market में किसी के पास भी option है, सिर्फ हम है, महाली city center जिसके पास यह option है, तो हर एक जो floor है, वो double height है, shops में, base shops में, और जो mini show rooms है, पंदर अबाइट रिशत के, उसमें में, फिर्फ यह front वाले show room है, जिसमें 4 floor है, हमारे, वो double height है, बर्कि normal height में, में, एक और डाउट आ रहा है, हमारे में में, कि जैसे इतने सारी commercial है, यहां से, जहां दी भी देखें, एक commercial है, तो क्या इसमें कोई brand वगेरा, किसी ने sign out किया है, या, में, जैसे commercial है, तो यह गमाड़ा के तरफ से ही, जो पूरा road है, रूड के दोनों तरफ ही commercial sites ही ह में, यह planning में ही है, कि commercial sites है, second thing है, कि जैसे हमारे यहां पर six projects आच चुके है, जिसमें से अभी एक delivered है, और एक very near to position है, तो जो very near to position है, उसमें, और एक जिसका हम six to eight months, जैसे कि avenue सामने वाली site है, बहां पर है, तो कुछ brands final खर चुके है, for example, Haldi Ram, एक बहुत ही बड़ा brand है, Lick Bakers है, Hauser है, यह एक furniture studio आ जाता है, Reliance Trend है, Reliance Digital है, और काफी सारे अनदर ब्रैंड्स ही है, जो भी pipeline में है, और जो सारे ब्रैंड्स है, जो सारे ब्रैंड्स है, यह प्रोपर्ली साइन हुए है, असानी कि हम verbal होले है, यह on agreement साइन हुए है, और इस टाइं पर बात करें, तो कि श्रॉप्स में भी आ सके ब्रैंड्स, दूसरा जैसे महाली सिटी सेंटर एवेन्यू कमिंग 6-8 मंस में पोजेशन पर आ जाएगा, बहां पर भी 3-4 ब्रैंड्स है, जो फाइनल हो चुके हैं, लेकिन कंपनी के पॉलिसी होती है, कि एक टाइम पर ही कुछ लीगल फॉमा पर आप क्या सकते हैं, वो महाली सिटी में ही याएंगे सारे ब्रैंड्स में, थोड़ा वक्त लगता है, अब लास्ट कुश्चिन है, कि आप पॉजेशन कब दे रहे हैं, मैम पॉजेशन जो है, अगर आप हमारा ये पूरा स्टुक्चर बेखें अभी, तो अल्मॉस्ट हम कंप्लीट करने वाले हैं कुछ ही मंस में, तो according to structure और according to अभी तक जो हमने construction किये, उसके हिसाब से एक से देट साल में इसका position most probably देने की कोशिश करेंगे, पर as a रेरा जो नॉम्स है, उसके according जो agreement पे हमारा system है, agreement पे जो हमें टाइम बिला गमाडा के थूरू से उससे पह स्टेज पर होंगे मैं, so dear friends, आपने देखा, आपने सुना, आपने समझा, MCC3 का भविश, MCC3 का वर्तमान, construction की रफ्तार, मोहाली, city center, STJ, जो जो कंपनी है, इनका जो काम करने का अंदाज है, जो रफ्तार है, वो unmatchable है, in complete मोहाली, समय से पहले चीज बना के deliver हो जाती है, of course, structure बनने में ज्यादा समय नहीं लगता, finishing में थोड़ा बहुत समय लगता है, लेकिन जब चीज समय से मिल रही हो, आपके agreement में दी हुई date से पहले मिल रही हो, तो लोगों को बड़ा संतोस होता, इस बात का, secondly, MCC2 जब बन रहा था, तो लोग मुझे का पांडे जी, इनने पांडे जी को पता है, आप एवनू में ले लो, आप वहां के भी खतम होने के बाद, MCC3 आएगा उसके बाद, दीरे दीरे देखिए, यह एक ऐसा रास्ता, एक ऐसा सफर बनेगा, जहां स्टार्टिंग से ले करके, एंड तक करीब 2 किलोमीटर के स्ट्रेस में, कम्पनिया होंगी, ब्रांट्स ही ब्रांट्स होंगी, और कॉमर्शल का यहां पर इससे सुन्दर, इससे परफेक्ट डेस्टिनेशन नौर्थ इंडिया में, कोई नहीं होगा, आतिशयोक्ती नहीं है, समय न जाया करें, जो चीज नहीं बन रही है, अरे भाईया, उसको खरीदने का क कि जल्दी हो सके क्लोज करें, डे बाई डे रेट एफ्शेट हो रहे है, हर नहीं साइट का ओक्षन, कई करोड़ रुपए जमीन का बढ़ कर के ओक्षन होता है, बट अब्योरस है, जब जमीन का रेट बढ़ के ओक्षन होता है, तो प्रटर्की कॉस भी बढ़ जाती है, इसलिए दोस्तों समय न जाय करें commercial property का शौक रखने वाले commercial property का प्रयोग करने वाले इस opportunity को मिशन करें देखिए किस तरह से चारो तरफ गाड़ियां ही गाड़ियां जैहिं